Hello everyone, myself Sakshi from Ascending Study Academy. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं dihybrid cross. Monohybrid cross मैंने पढ़ा दिया, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। आइए देखते हैं Dihybrid cross क्या होता है। डाई मीन्स दो होता है, ठीक है। क्रॉस मीन्स क्रॉस, ऐसा क्रॉस जिसमें हम लोग दो कैरेक्टर को ले, जैसे कि हम लोग फ्लावर के कलर को ले और फ्लावर के पोजीशन को ले, या हम लोग सीड के कलर को ले और सीड के शेप को ले, ठीक है। तो क्या होता है dihybrid cross? The cross made between two plants, ठीक है, एक ये प्लांट्स एक ये plants which differ in two specific character. इसका हम लोग सीड का शेप ले लें और सीड का कलर, फिर उसके बाद अगर हम दोनों क्रॉस करवाएं तो ऐसे क्रॉस को हम लोग Dihybrid cross बोलते हैं। और Monohybrid cross क्या होता है? Monohybrid cross में सिर्फ हम लोग एक क्रॉस, एक कैरेक्टर के बारे में लिखते हैं। जैसे कि हम लोग प्लांट के हाइट को ले लिए, ठीक है, दो प्लांट्स के बीच में दोनों प्लांट्स की हाइट को हम लोग अगर क्रॉस करवाएं तो या तो प्लांट टॉल आएगा या डॉर्फ आएगा। उसमें सिर्फ एक कैरेक्टर को हम लोग क्रॉस करते हैं। लेकिन डाई हाइब्रिड मीन्स किसी भी दो कैरेक्टर को लिया जाता है। जैसे कि एग्जांपल में सीड का कलर ले सकते हैं, सीड का शेप लेंगे, ठीक है। आइए देखते हैं, मेंडल ने सेवन कंट्रास्टिंग कैरेक्टर बताया था, कौन कौन से थे, उसमें डोमिनेंट क्या है, रिसेसिव क्या है, इसमें देख लीजिए। उन्होंने स्टेम हाइट बताया, flower colour, seed colour, seed shape, pod colour, pod shape, flower position, ठीक है। मैं इसमें आप लोगों को सीड कलर और सीड शेप के बारे में बताऊंगी। देखिए, जो येलो है सीड कलर क्या है, वो डोमिनेंट है, ठीक है। और ग्रीन क्या है इसमें, रिसेसिव है। और सीड का शेप कैसा होगा, राउंड होगा या तो रिंकल्ड। इसमें जो राउंड है वो क्या है, डोमिनेंट है, और रिंकल्ड क्या है, रिसेसिव। एक बात हमेशा याद रखिएगा, जो भी डोमिनेंट कैरेक्टर होते हैं हम लोग उसको सिर्फ कैपिटल से लिखते हैं, ठीक है। येलो है तो कैपिटल वाई कैपिटल वाई, इसका अपोजिट अगर हम लोग रिसेसिव में लिखेंगे तो उसको स्मॉल वर्ड में लिखेंगे। That is, अगर हम लोग येलो को कैपिटल वाई कैपिटल वाई से लिख रहे हैं तो ग्रीन को स्मॉल वाई स्मॉल वाई से लिखेंगे, ठीक है, क्लियर। एक बात और, जो डोमिनेंट होता है अगर सिंगल में भी प्रेजेंट रहेगा तो अपना इफेक्ट शो करेगा, लेकिन ये जो रिसेसिव है उसको शो होने के लिए दोनों का साथ में होना ज़रूरी है। अगर कैपिटल आर और स्मॉल are है तो ये हमेशा डोमिनेंट कैरेक्टर शो करेगा, रिसेसिव शो नहीं करेगा। रिसेसिव शो करने के लिए दोनों का स्मॉल होना साथ में बहुत ज़रूरी है, तभी वो जाके वो कैरेक्टर शो करेगा। तो इसी सातों कैरेक्टर में हम कोई दो कैरेक्टर का अगर क्रॉस करेंगे तो उसी हम क्या बोलेंगे, Dihybrid cross. आइए देखते हैं, देखिए जैसे ये इसमें एग्जाम्पल के रूप में है कि ये शीट का हम लोगों ने शेप लिया है और कलर, शीट का कलर कैसा है, येलो कलर है, ठीक है। येलो क्या है, डोमिनेंसी शो करता है। और शीट का शेप कैसा है, राउंड है। और ये क्या है, रेसेसिव कैरेक्टर है। इसमें शीट का शेप जो हो गया रिंकल्ड हो गया और कलर क्या हो गया, ग्रीन हो गया। आइए मैं पनेट स्क्वायर के थ्रू एक एग्जांपल के थ्रू बताती हूँ ये क्रॉस कैसा है। देखिए पेरेंट्स क्या हैं उनके, येलो और राउंड शीट थे और ग्रीन रिंकल्ड। ये जो कैरेक्टर है ये क्या है, रेसेसिव कैरेक्टर है। ये कौन सा कैरेक्टर है, डोमिनेंट। फिर जब इनका गैमेट फॉर्मेशन हुआ तो इसमें से कैपिटल वाई क्या कैपिटल आ रहा है, इसमें से स्मॉल वाई स्मॉल आ रहा है। तो एफ वन जनरेशन में कैसा शो हुआ प्लांट, प्लांट का जो कलर था वो येलो कलर का हुआ। सारे प्लांट्स येलो कलर के आए, उनका शेप कैसा था, राउंड कलर था। एक भी प्लांट ने ग्रीन आया कलर का और ना उनका शेप का रिंकल्ड आया। तो इससे ये पता चलता है कि एफ वन जनरेशन में हमेशा जो कैरेक्टर आता है वो डोमिनेंट वाला कैरेक्टर आता है, recessive character F one generation में शो नहीं होता है, ठीक है। फिर हम लोग एफ टू जनरेशन करके देखेंगे। आइए देखते हैं एफ टू जनरेशन किसको बोलते हैं। किसी भी चीज़ को हम लोग जो एफ वन जनरेशन आया है उसका सेल्फिंग करा दे। सेल्फिंग मीन्स ये जो एफ वन जनरेशन में ये है उसका फिर से इसी कैरेक्टर को सेल्फिंग करा दे, दोबारा से इससे मल्टीप्लाई कर दे। तो capital Y small Y capital R small R को फिर से capital Y small Y capital R small R से करेंगे। तो इसमें जो चार कैरेक्टर है तो चार गैमेट बनेंगे, ठीक है। एक capital Y capital R capital Y small R, ठीक है। फिर स्मॉल वाई स्मॉल are, मैं बताती हूँ। देखिए गैमेट का फॉर्मेशन कैसे होता है। Capital Y small Y capital R small R, ठीक है। ये दोनों तो अलग अलग कैरेक्टर हैं, तो एक बार कैपिटल वाई इससे मल्टीप्लाई होगा, फिर कैपिटल वाई इससे, तो क्या बना कैपिटल वाई कैपिटल आर, फिर कैपिटल वाई स्मॉल are, ठीक है। फिर स्मॉल वाई को फिर वही करेंगे तो क्या बनेगा, स्मॉल वाई कैपिटल आर, फिर स्मॉल वाई स्मॉल are. तो चार प्रकार के गैमेट बन गए। उसके बाद देखिए हम लोग पनेट स्क्वायर के थ्रू इसको देखेंगे। मैंने बताया चार टाइप के यहाँ सेल्फिंग कराने के बाद चार टाइप के गैमेट का फॉर्मेशन हो गया। अब हम लोग इसको पनेट स्क्वायर के थ्रू देखेंगे। तो पनेट स्क्वायर के थ्रू कैसे बनाते हैं हम लोग, चेकर बोर्ड बनाते हैं। जितना करेक्टर रहेगा उसके हिसाब से मैंने उसमें चार गैमेट आया था तो चार का बनाएंगे, ठीक है। तो चारों कैरेक्टर, एक कैपिटल वाई कैपिटल आर आया था, एक फिर कैपिटल वाई स्मॉल आया था, फिर स्मॉल वाई कैपिटल आर आया था, फिर स्मॉल वाई स्मॉल are आया था, ठीक है। ये इस साइड लिख देंगे, फिर दूसरे साइड हम लोग यहाँ पे लिखेंगे cap capital Y capital R, ठीक है।
फिर कैपिटल वाई स्मॉल are, फिर small Y capital R, small Y small R, ठीक है। फिर देखिए इसका हम लोग कैसे बनाते हैं पनेट स्क्वायर के थ्रू। जो ये है, जो फर्स्ट है, उसका हम लोग बारी बारी से चारों में इसका मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो पहला इसका इसके बॉक्स में बढ़ेंगे तो क्या क्या आएगा, इसमें भी कैपिटल वाई है, इसका कैपिटल वाई, इसका कैपिटल आर और इसका कैपिटल आर, ठीक है, इसका हो गया। अब इसका सेकंड वाले के साथ करेंगे तो इसमें क्या आएगा, capital Y, capital Y, capital R और स्मॉल are. ऐसे कर करके हम लोग एक बार इसके साथ करेंगे, एक बार इसके साथ, ठीक है। अब ये हो गया तो फिर इससे कोई लेना देना नहीं है। अब सेकंड वाला रो का फिर इससे करेंगे, फिर इसका इसमें लिखेंगे, इसका इसमें, इसका इसमें, इसका इसमें, ठीक है। फिर ये ख़त्म हो गया, फिर ये बचा, फिर इसका इस मल्टीप्लाई करके इसमें, इसमें, इसमें लिखेंगे, ठीक है। ऐसे करके हम लोग पनेट स्क्वायर बनाएंगे। तो देखिए बनाया गया इसका, इसका इस, इसके साथ किया गया तो क्या आया, capital Y, capital Y, capital R, capital R. तो कैपिटल वाई किस चीज़ को डिनोट करता था, येलो कलर को, और कैपिटल आर राउंड को, ठीक है। तो इसका कैसा आएगा सीड, येलो और राउंड आएगा, ठीक है। ये फिनोटिपिक है। और जीनोटिपिक इसका क्या है, कैपिटल वाई और कैपिटल आर। देखिए जैसे इसमें है, इसका जो है, इसका भी जो फिनोटिपिक आया है येलो और राउंड ही कलर आया है, ठीक है। लेकिन इसका जो जीन का है रेशियो वो अलग है, इससे और इसमें डिफर है ना। इसमें दोनों कैपिटल वाई है, लेकिन इसमें कैपिटल एक कैपिटल वाई है, एक स्मॉल वाई है। इसमें दोनों कैपिटल आर है, इसमें एक कैपिटल और एक स्मॉल are है। लेकिन जो दोनों का फिनोटिपिक मतलब देखने में दोनों कैसे आ रहे हैं, दोनों का कलर येलो आ रहा है, दोनों का शीट का शेप राउंड आ रहा है। तो ये फिनोटिपिक रेशियो तो सेम है, लेकिन जीनोटिपिक बने किससे, अलग अलग जीन से बने हैं, ठीक है। तो यही आगे जाके हम लोग को काउंट करना पड़ेगा कि कितने जीनोटिपिक रेशियो आए, कितने फिनोटिपिक रेशियो आए। ऐसे हम लोग चेकर बोर्ड बना के फिर हम लोग काउंट करेंगे। जीनोटिपिक रेशियो पहले देख लेते, फिनोटिपिक देख लेते हैं कि देखने में कौन कौन सा है। देखिए एक येलो राउंड आया, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ठीक है। तो नाइन क्या आया, येलो राउंड आया। अब क्या बचा, देखिए येलो रिंकल्ड, गिनी कितना आया येलो रिंकल्ड, एक दो तीन, तीन कितना आया येलो रिंकल्ड, ठीक है। अब क्या बचा, येलो रिंकल्ड हो गया, येलो राउंड हो गया। अब क्या ग्रीन राउंड, देखिए कितना आया है, वन टू, थ्री, तो ग्रीन राउंड कितना आया? थ्री। अब कितना बचा? सिर्फ एक। क्या बचा? वो भी ग्रीन रिंकल, तो एक। तो इसका फिनोटिपिक रेशियो क्या आ गया? Nine is to three is to three is to one, ठीक है। और फिर इसका जीनोटिपिक रेशियो देखते हैं क्या आता है। देखिए genotypic means capital Y capital R, देखिए हम लोग कितना है, एक, ठीक है। हम्म, इसमें नहीं, इसमें नहीं है, तो क्या आया? वन आया, ठीक है। इसका हो गया, इसको क्रॉस कर दीजिए। अब capital Y capital Y small R small R कितना आया है? देखिए कहीं पे है वन, इसमें है टू, तो कितना आया कैपिटल वाई? इसमें दो आया, ठीक है। अब इसको देखते हैं, capital Y small Y capital R capital R one, ठीक है, टू, दो, ये हो गया, ठीक है। अब ये देखते हैं ये कितना है, capital Y small Y capital R small R one, फिर टू, थ्री, फोर, ठीक है। तो ये कितना आया? फोर। ऐसे काउंट कर करके हम लोग इसका जीनोटिपिक और फिनोटिपिक रेशियो निकाल सकते हैं। देखिए तो फिनोटिपिक रेशियो मैंने बताया nine is to three is to three is to one. Phenotypic ratio क्या होता है, जो हम लोग देख के बता सकते हैं कि सीड का कलर कैसा है, सीड का शेप कैसा है। तो जितने नाइन आए कितने कौन सा था, येलो और राउंड कलर क्या है, और फिर थ्री क्या थे, येलो और रिंकल थे, फिर थ्री क्या थे, ग्रीन और राउंड, और एक क्या था बस ग्रीन और रिंकल। ये तो फिनोटिपिक रेशियो हो गया। फिर जीनोटिपिक रेशियो क्या था, जीनोटिपिक एक वाई why are are आया था, फिर दो capital Y small capital Y capital Y capital R small R आया था, फोर कैपिटल वाई, ऐसे काउंट करके सिक्सटीन टोटल आएंगे, ठीक है। इसको जोड़ लीजिए, टू वन थ्री, तीन दो पाँच, पाँच चार नौ, एक दस, ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, सोलह हो गए। इसमें देखिए नौ एक दस छः सोलह। तो ऐसे हम लोग जीनोटिपिक रेशियो और फिनोटिपिक रेशियो बहुत ईजिली निकाल सकते हैं, ठीक है। देखिए जैसे इस फिगर में दिखाया गया है कि ये राउंड और रिंकल्ड है, राउंड और येलो है। इसमें देखिए राउंड है, सॉरी येलो और रिंकल्ड है। इसमें क्या है, ग्रीन और राउंड है। इसमें क्या है, ग्रीन और रिंकल्ड है। तो ऐसे काउंट करके हम लोग ईजिली Dihybrid cross में जीनोटिपिक और फिनोटिपिक रेशियो निकाल सकते हैं। सो I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। Thanks for watching and don't forget to like, subscribe and share. Thank you.